तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 57 में हमसे क्या पूछा गया है। A flower pot drops from the edge of a roof of a multi storied building, calculate the time taken by the pot to cross a particular distance A B of height 2.9 metre, the upper point A being 19.6 metre below the roof. तो यहाँ पे हमें क्या बताना है कि यहाँ पे एक multistoried building है, यहाँ पे एक flowerpot जो यहाँ पे पौधा जिसमें रखते हैं वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, नीचे गिरेगा। तो नीचे गिरेगा तो हमें एक पर्टिकुलर डिस्टेंस की यहाँ पे जो हाइट जो दे रखी है 2.9 मीटर दे रखी है। तो यहाँ पे क्या है, एक flowerpot है वो हमारे यहाँ पे क्या करेगा, multistoried building से नीचे की साइड गिरेगा और हमें एक पर्टिकुलर डिस्टेंस दे रखा है ए बी। तो मान लो कि ये हमारी पोजीशन ओ है एंड ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगी ए एंड ये हमारे यहाँ पे हो जाएगी बी, और ए बी पोजीशन की हमें यहाँ पे हाइट गिवन है 2.9 मीटर। तो इसके लिए हमें यहाँ पे क्या करना है, टाइम कैलकुलेट करके बताना है और उसके बाद यहाँ पर क्या होगी, नीचे जाना स्टार्ट हो जाएगी। तो कुल मिला के हमें यहाँ पे क्या बताना है, ए बी के लिए यहाँ पे कितना टाइम लेगी। तो जो यहाँ पे ए पॉइंट और ओ पॉइंट के बीच की दूरी है वो हमारे यहाँ पे कितनी है, 19.6 मीटर की दूरी है। तो यहाँ पे ए बी क्रॉस करने पे कितना टाइम लगेगा वो हमें यहाँ पे कैलकुलेट करके बताना है। तो इसको यहाँ पे कर लेते हैं सॉल्व, और सॉल्व करने से पहले हमें यहाँ पे पता होना चाहिए, क्या पता होना चाहिए यहाँ पे, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन का फॉर्मूला। तो थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन हमारे यहाँ पे क्या होता है, v square equal to U square plus का टू जी एच। हम यहाँ पे ए एस की जगह क्या लेते हैं, जी एच लेते हैं, और एस और एच दोनों यहाँ पे क्या होते हैं, सेम होते हैं, और एक्सेलेरेशन की जगह हम यहाँ पे ग्रेविटी ले लेते हैं। और जो यहाँ पे इस फॉर्मूले का यूज कर रहा हूँ वो यहाँ पे किसकी दूरी के लिए कर रहा हूँ, वो हम यहाँ पे कर रहे हैं ओ ए के लिए। किसके लिए कर रहे हैं हम यहाँ पे, ओ ए की दूरी के लिए कर रहे हैं। इसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसमें हम यहाँ पे क्या करेंगे, फाइनल पोजीशन की स्पीड निकालेंगे, मतलब हम यहाँ पे v की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, v square equal to, इसकी जो यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी थी वो हमारे यहाँ पे क्या होगी, जीरो होगी, क्योंकि इस समय जो flowerpot था वो यहाँ पे रेस्ट पोजीशन पे था। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, zero plus two multiply gravity की वैल्यू यहाँ पे 9.8, वो हमें यहाँ पे क्या रखा है, 19.6 मीटर दे रखा है। तो यहाँ पे कर लेते हैं 19.6 से मल्टीप्लाई। तो v square equal to यहाँ पे क्या हो जाएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो 19.6 मल्टीप्लाई 19.6, तो v square equal to 19.6 का होल स्क्वायर, एंड ये वाले स्क्वायर से ये वाला स्क्वायर गया, तो v equal to यहाँ पे कितना बचा, 19.6 मीटर पर सेकेंड। तो कुल मिला के यहाँ पे जो इसकी वेलोसिटी होगी ए पे, जो इसकी यहाँ पे वेलोसिटी होगी वो यहाँ पे कितनी होगी, 19.6 मीटर पर सेकेंड होगी। और अगर मैं यहाँ पे ए बी की बात करूँ तो ए बी के लिए यहाँ पे जो इसकी फाइनल वेलोसिटी है वो ए बी के लिए इसकी इनिशियल वेलोसिटी होगी। तो इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पे क्या होगी, ए बी के लिए यहाँ पे हो जाएगी u equal to 19.6 metre per second. मैं फिर से आपको बता देता हूँ, जो ओ ए की फाइनल पोजीशन थी, अगर मैं यहाँ पे ए बी के लिए कैलकुलेट करूँगा तो ए के लिए यहाँ पे क्या होगी, इनिशियल वेलोसिटी होगी। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सेम फॉर्मूला यूज करेंगे। सेम फॉर्मूला मतलब third equation of motion, v square equal to U square प्लस का टू जी एच। तो फाइनल वेलोसिटी हमें नहीं पता, वो हमें यहाँ पे कैलकुलेट ही करनी है, तो वी स्क्वायर ही रहेगा। इनिशियल हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, 19.6 का whole square plus two multiply nine point eight, और हाइट हमें यहाँ पे ए बी के लिए गिवन है कितनी, 2.9। इसको यहाँ पे क्या करेंगे, फर्दर कैलकुलेट कर लेंगे। तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, v square equal to 19.6 का यहाँ पे हो जाएगा होल स्क्वायर प्लस यहाँ पे दोबारा आ जाएगा 19.6 मल्टीप्लाई 2.9। तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर, और हमें यहाँ पे 19.6 का होल स्क्वायर का वैल्यू फाइंड आउट करनी पड़ेगी, तो कर लेते हैं यहाँ पे 19.6 को 19.6 से मल्टीप्लाई करके सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स का सिक्स थ्री कैरी गया, नाइन सिक्स या फिफ्टी फोर एंड यहाँ पे फिफ्टी सेवन आ जाएगा, फाइव कैरी गया, सिक्स वन जा सिक्स एंड फाइव इलेवन हो गया। हमें नाइन से करना पड़ेगा दोबारा, हमें यहाँ पे नाइन से करना पड़ेगा, नाइन सिक्स या फिफ्टी फोर का फोर फाइव कैरी गया, नाइन नाइन जा एटी वन एटी सिक्स एंड यहाँ पे आ गया हमारा एट एंड नाइन वन जा नाइन और एट यहाँ पे कितना हो गया, सेवनटीन हो गया। एंड अब हमें यहाँ पे वन से करना है तो यहाँ पे वन नाइन्टी सिक्स ही आएगा, तो यहाँ पे कितना आ गया सिक्स सेवन फोर इलेवन का वन एंड यहाँ पे सिक्स या ट्वेल्व एंड यहाँ पे थर्टीन एंड यहाँ पे आ जाएगा हमारा फोर्टीन एंड यहाँ पे आएगा ten and eight eighteen and यहाँ पे कितना आ गया हमारा थ्री, तो three eight four one six and दो डिजिट के बाद पॉइंट लग जाएगा, तो यहाँ पे कितना आ गया three eighty four point one six plus. अब हमें यहाँ पे 19.6 को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 2.9 से, तो वो भी हम यहाँ पे कर लेते हैं। 19.6 को 2.9 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, नाइन सिक्स फिफ्टी फोर का फोर फाइव कैरी गया, नाइन नाइन जाए eighty one and five eighty six eight carry गया, नाइन वन जा नाइन एंड एट यहाँ पे आ गया सेवनटीन। अब हमें यहाँ पे टू से करना पड़ेगा, तो यहाँ पे कितना होगा टू सिक्स जा ट्वेल्व एंड यहाँ पे हमारा आ जाएगा टू वन कैरी गया, नाइन टू जा एटीन एंड नाइनटीन वन कैरी गया, टू वन जा टू एंड यहाँ पे आ गया थ्री, तो यहाँ पे आ गया फोर, यहाँ पे आ गया eight and nine seven sixteen and three one four and five, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा हमारा fifty six point eight four, fifty six point eight four. अब हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, दोनों को ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या होगा, सिक्स फोर टेन का जीरो वन कैरी किया, eight one nine and ten यहाँ पे भी जीरो आ गया, वन कैरी गया एंड यहाँ पे कितना होगा सिक्स और four ten and eleven one carry गया, एट एंड फाइव यहाँ पे कितना होता है हमारा थर्टीन एंड यहाँ पे हो जाएगा फोर्टीन वन कैरी गया एंड यहाँ पे आ गया फोर फोर्टी वन। तो v square equal to four forty one, four forty one को हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर रूट निकालना पड़ेगा। तो v equal to यहाँ पे क्या आ जाएगा अंडर रूट में फोर फोर्टी वन और फोर फोर्टी वन का अंडर रूट की वैल्यू आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए, काफ़ी सिंपल होती है। अगर आपको यहाँ पे नहीं पता तो मैं कैलकुलेट करके बता देता हूँ कैसे करना है आपको। तो यहाँ पे हमारा फोर फोर्टी वन था, तो हम यहाँ पे तो सिंपल हम यहाँ पे सेवन्थ एट क्लास में जैसे स्क्वायर रूट निकाल लेते हैं वैसे निकालेंगे। तो हमें यहाँ पे पेयर लेना है, तो यहाँ पे दो पेयर ले लेंगे, इसका एक पेयर आएगा। तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा टू टू जा फोर, यहाँ पे टू बचा हमारा एंड ये हमारे यहाँ पे आ गया फोर एंड यहाँ पे हमें फोर्टी वन एक साथ लेना पड़ेगा एंड यहाँ पे हम लेंगे वन, तो वन को वन से करेंगे तो फोर्टी वन हमारा कैंसिल आउट, तो हमने यहाँ पे क्या लिया ट्वेंटी वन।
तो ये हमारे यहाँ पे क्या आ गया, v equal to twenty one metre per second. तो यहाँ पे हमारा ए बी क्रॉस करने में जो इसकी फाइनल वेलोसिटी होगी वो हमारी यहाँ पे क्या होगी, 21 मीटर पर सेकंड होगी। अब हमें यहाँ पे निकालना क्या था, हमें यहाँ पे टाइम निकालना था। तो टाइम निकालने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन का यूज़ करेंगे। तो इसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसको रफ कर लेता हूँ। तो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन हमारा यहाँ पे क्या होता है, v equal to U plus G T होता है, और v हमारा यहाँ पे क्या है, 21 है। इनिशियल वेलोसिटी हमारे यहाँ पे क्या है, 19.6 है, प्लस हमारा जो ग्रेविटी है वो 9.8 है, और t का t ही रहने देंगे क्योंकि वो हमें यहाँ पे फाइंड आउट करना है। तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, 21 इक्वल टू 19.6 प्लस 9.8 टी। तो मैंने यहाँ पे सेम ही चीज़ लिख ली है। हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, इसको सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा 19.6 को। अगर मैं यहाँ पे लेफ्ट साइड ले जाता हूँ तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, 21 माइनस का 19.6 इक्वल टू 9.8 टी। तो सब्ट्रैक्ट करने पे ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये हमारा आ जाएगा 1.4 आ जाएगा इक्वल टू 9.8 टी। और टी की वैल्यू हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगी, ये हमारे यहाँ पे टी था, तो टी की वैल्यू हमारे यहाँ पे हो जाएगी 1.4 डिवाइडेड बाय 9.8। तो पॉइंट से पॉइंट हम यहाँ पे हटा देंगे। अब यहाँ पे इसको 2 से डिवाइड कर सकते हैं, टू सेवन जो यहाँ पे 14 होता है, एंड ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू फोर जा एट एंड टू नाइन जा एटीन, सेवन वन जा सेवन, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन। तो टी की वैल्यू हमारे यहाँ पे क्या आ गई, वन अपॉन सेवन सेकेंड आ गई। और आप इसको यहाँ पे डिवाइड भी कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पे आपको साइड में डिवाइड करके दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं लेफ्ट साइड में, तो 1 को मैं यहाँ पे 7 से डिवाइड कर लेता हूँ, तो पॉइंट लगा के हम यहाँ पे 0 ले सकते हैं, सेवन वन जा यहाँ पे सेवन हो जाएगा, फिर यहाँ पे कितना बचेगा, 3 बचेगा, और पॉइंट लगा हुआ है हम यहाँ पे 0 ले सकते हैं, एंड ये हमारा कितना हो जाएगा, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। तो कुल मिला के हमारा अप्रॉक्स में कितना आ जाएगा, 0.14 सेकेंड आ जाएगा। कितना आ जाएगा हमारा, 0.14 सेकेंड। तो होप आपको ये वाले क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।